प्यारे बच्चों, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ के अर्थशास्त्र में पूर्ति की लोच के प्रकार को समझेंगे। शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि जो कोई अपने चैनल Economics+ पर नए हैं, कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी के आइकन को दबा दें और अपने मित्रों को जो इंटर की तैयारी कर रहे हैं परीक्षा की, उनको आप शेयर कीजिए ताकि वे भी इस वीडियो से लाभान्वित हो सके। कीमत पूर्ति लोच क्या है या कितने प्रकार की होती है? किसी वस्तु का जब मूल्य बढ़ता है तो पूर्ति भी बढ़ता है और मूल्य जब घटता है तो पूर्ति भी घटता है। इसे पूर्ति का नियम कहते हैं। लेकिन मूल्य में प्रतिशत परिवर्तन के फलस्वरूप पूर्ति की मात्रा में जो प्रतिशत परिवर्तन होता है उस दर को पूर्ति की लोच कहते हैं। पूर्ति की लोच पांच प्रकार की होती है। पूर्णतया लोचदार पूर्ति, तो जब मूल्य में कमी होने पर पूर्ति घटकर शून्य हो जाए तथा मूल्य में अल्प वृद्धि होने पर पूर्ति में अनंत वृद्धि हो जाए तो यह पूर्णतया लोचदार पूर्ति होती है। चित्र में देख रहे हैं, अगर मूल्य ओएस है तो पूर्ति में अनंत वृद्धि हो रही है और अगर मूल्य में थोड़ा सा भी अगर कमी होता है तो पूर्ति घटकर अक्ष पर आ जाती है, मतलब शून्य हो जाती है। इसे हम लोग सूचित करते हैं ई एस बराबर इन्फिनिटी, मतलब पूर्ति की लोच अनंत होती है। पूर्णतया बेलोचदार पूर्ति, जब मूल्य में कमी अथवा वृद्धि का पूर्ति पर कुछ भी प्रभाव ना पड़े तो इसे पूर्णतया बेलोचदार पूर्ति कहते हैं। मतलब मूल्य जब ओपी ओपी वन है तो पूर्ति ओ एस, मूल्य बढ़कर ओ पी टू होगा तो भी पूर्ति ओ एस ही है। तो मूल्य में परिवर्तन का प्रभाव पूर्ति की मात्रा पर नहीं पड़ रहा है, तो यह पूर्णतया बेलोचदार पूर्ति कहलाएगा। इसमें पूर्ति की लोच को ई एस बराबर शून्य से डिनोट करते हैं। इकाई के समान लोचदार पूर्ति, नाम से ही पता चल रहा है कि जिस अनुपात में मूल्य में परिवर्तन होगा उसी अनुपात में अगर पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन हो तो हम लोग उसे इकाई के समान लोचदार पूर्ति कहते हैं। डेल्टा क्यू मात्रा में परिवर्तन और डेल्टा पी मूल्य में परिवर्तन को दर्शाता है। पी आरंभिक मूल्य और क्यू आरंभिक पूर्ति की मात्रा को दर्शाता है। यदि P1 को प्रारंभिक कीमत और S1 को प्रारंभिक कीमत मान लिया जाए तब तो हम लोग इस फॉर्मूला में चित्र के आधार पर मान को पुट करेंगे। तो ई एस का ई एस बराबर डेल्टा क्यू, डेल्टा क्यू कितना है तो बी सी, पूर्ति में परिवर्तन कितना हो रहा है तो बी सी बोलिए या फिर एस वन एस टू भी बोल सकते हैं। तो यहाँ हम बी सी लिख दिए डेल्टा क्यू के जगह। डेल्टा पी मूल्य में परिवर्तन तो कितना आ रहा है, पी वन पी टू लिखिए या फिर ए सी लिखिए, एक ही बात है, तो ए सी लिख दिए। गुना पी मतलब शुरू का मूल्य, शुरू में मूल्य कितना O P one, O P one. Q मतलब शुरू की मात्रा कितना है ओ एस वन, तो यहाँ पर ओ एस वन लिख दिए। मतलब चित्र के आधार पर इसमें मान पुट करेंगे तो समीकरण दो तैयार हो गया। अब हम लोग ओ पी वन को चेंज करेंगे, बाकी सब सेम रहा, ई एस बराबर बी सी बटा ए सी गुना O P one. O P one कहाँ है, ये जितना ओ पी वन का मान होगा उतना ही बी एस वन का मान होगा, काहे कि दोनों का देखिए दूरी बराबर है। तो ओ पी वन के जगह हम लोग एस वन बी लिख सकते हैं, तो यहाँ चेंज करके एस वन बी लिख दिए और बट्टा ओ एस वन जस का तस, समीकरण तीन हो जाएगा। अब त्रिभुज बी सी ए, ये त्रिभुज और त्रिभुज ओ एस वन बी क्या है, दोनों समान त्रिभुज है, एक समान है, इसलिए ये दोनों का मान आपस में क्या होगा, बराबर होगा। अब हम लोग समीकरण तीन में बी सी बटा जो ए सी है इसको चेंज करेंगे, तो इसका मान किसके बराबर हो सकता है, तो हम लोग चित्र में देखेंगे तो जितना बी सी का मान होगा उतना ही मान ओ एस वन का होगा। तो हम लोग बी सी के जगह ओ एस वन लिख सकते हैं और जित बट्टा जितना ए सी का मान है उतना ही मान एस वन बी का हो सकता है, इसलिए ए सी के जगह हम लोग एस वन बी लिख सकते हैं, जो समीकरण चार बनेगा। अब समीकरण चार और तीन से कहने मतलब है समीकरण तीन में समीकरण चार का मान पुट कर देंगे। तो यहाँ हम लोग पुट करेंगे बी सी बटा ए सी के जगह क्या मान पुट करेंगे, ये मान को रख देंगे। तो यहाँ पर इसको अगर हम बैठाएंगे तो यहाँ बैठ गया गुना एस वन बी बटा ओ एस वन सेम उतर गया। अब क्या होगा, ये एस वन बी से ये कट गया, इससे ये कट गया, तो बचेगा कितना, बराबर वन। मतलब जब पूर्ति की रेखा मूल बिंदु से होकर जाती है तो पूर्ति की लोच इकाई के बराबर होती है, मतलब ई एस बराबर वन होती है। लोचदार पूर्ति, जिस अनुपात में मूल्य में परिवर्तन हो रहा हो उससे अधिक अनुपात में पूर्ति में परिवर्तन हो तो उसे लोचदार पूर्ति कहते हैं। इस चित्र में हम लोग त्रिभुज बी सी ए और त्रिभुज पी एस वन बी की तुलना करें, क्या दोनों त्रिभुज समान है इसलिए दोनों का मान आपस में बराबर होगा। तो ये ई एस चित्र के आधार पर हम लोग पूर्ति की लोच का फॉर्मूला सेट कर लिए, जैसा कि पहला में बताए थे जिसमें ई एस बराबर वन था, उसी तरह ये सेम उतर गया। अब हम लोग यहाँ मान पुट करेंगे तो ओ पी वन के जगह हम लोग क्या लिखेंगे, जितना ओ पी वन का मान होगा उतना ही एस वन बी का मान होगा, सेम। तो ओ पी वन के जगह एस वन बी लिखेंगे, बाकी मान सेम रहा, समीकरण दो बन गया। अब त्रिभुज बी सी ए, त्रिभुज बी सी ए और त्रिभुज पी एस वन बी, मतलब पी एस वन बी, ये त्रिभुज समान त्रिभुजें हैं, अर्थात इनकी भुजाओं का मान समान होना चाहिए। तो यहाँ पर बी सी बटा ए सी को हम लोग चेंज करेंगे, तो इसके बराबर कौन मान हो सकता है, तो बी सी के जगह क्या मान होगा, पी एस वन, जितना मान बी सी का होगा उतना ही मान पी एस वन का होगा, तो बी सी के जगह हम लोग पी एस वन लिखेंगे और ए सी का जितना मान होगा उतना ही मान एस वन बी का होगा, लिख दिए। तो बी सी बटा ए सी बराबर किसका हो गया, पी एस वन बटा एस वन बी के, इसके बराबर है ये समीकरण तीन। अब समीकरण तीन का मान दो में रखेंगे, तो मतलब जहाँ पर बी सी बटा ए सी है वहाँ पर ये मान को बैठा देंगे, तो मेरा हो जाएगा ई एस का ई एस बराबर बी सी बटा ए सी के जगह समीकरण तीन का मान बैठा दिए, गुना का गुना S one B, S one B का जस का तस, O S one, O S one जस का तस, इसको सेम उतार दिए। अब क्या है, इससे ये कट गया, क्या सेम मान है, तो बच कौन गया, पी एस वन और बचा O S one. P S one बटा ओ एस वन क्या है, तो जितना पी एस वन का मान है उससे ओ एस वन का मान क्या है, कम है, अर्थात पी एस वन का मान अधिक है। इसीलिए ऊपर जब संख्या अधिक रहेगा और नीचे जब संख्या कम रहेगा तो भागफल मेरा प्लस में आएगा, अर्थात इकाई से अधिक होगी। इसीलिए हम लोग कह सकते हैं पूर्ति की लोच क्या है, इकाई से अधिक होगी। कब, जब पूर्ति की रेखा वाई अक्ष से शुरू होगी तो मेरा पूर्ति की लोच इकाई से अधिक होगी। बेलोचदार पूर्ति, जिस अनुपात में मूल्य में परिवर्तन हो रहा हो उससे कम अनुपात में पूर्ति में परिवर्तन हो तो उसे बेलोचदार पूर्ति कहते हैं। चित्र के आधार पर हम लोग पूर्ति की लोच का फॉर्मूला हम पुट करेंगे, जैसा कि शुरू में बताए थे, ये सेम रहेगा। अब ओ पी वन को हम लोग चेंज करेंगे तो ओ पी वन के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, एस वन बी, ये भी सेम है अगर कहिए तो। तो समीकरण एक और दो में दिक्कत नहीं है। अब त्रिभुज बी सी ए और त्रिभुज बी एल एस वन क्या है, समान त्रिभुज है, अर्थात दोनों का मान क्या होगा, आपस में बराबर होगा। तो अब हम इसको समीकरण दो में बी सी बटा ए सी को चेंज करेंगे, तो इसका मान हम लोग इसको चित्र के आधार पर खोजेंगे। तो बी सी बटा ए सी बराबर क्या हो सकता है, तो जितना मान बी सी का होगा उतना ही मान एल एस वन का होगा, तो बी सी की जगह एल एस वन हो गया। और ए सी, जितना ए सी का मान होगा उतना ही मान एस वन बी का होगा, काहे कि समान त्रिभुज है। तो बी सी बटा ए सी का मान कितना हो गया, एल एस वन बटा एस वन बी, ये समीकरण तीन। समीकरण तीन का मान कहाँ रखेंगे, समीकरण दो में, तो बी सी बटा ए सी के जगह पर एल एस वन बटा एस वन बी को बैठा देंगे। तो बैठाएंगे तो क्या होगा, ई एस ई एस जस का तस और बी सी बटा ए सी के जगह बैठ गया एल एस वन बटा एस वन बी, ये मान को यहाँ बैठा दिए, गुना का गुना और ये सेम उतरा। अब क्या होगा, ये और ये कट जाएगा, तो कटेगा तो क्या बचेगा, एल एस वन बट्टा ओ एस वन। अब चित्र में, चित्र में क्या है, L S one less than O S one. यहाँ देखिए चित्र में L S one less than O S one, मतलब ओ एस वन बड़ा होगा एल एस वन से। तो ऊपर है एल एस वन और नीचे है ओ एस वन, तो क्या होगा, नीचे बड़ा संख्या मतलब बड़ा संख्या कितना, पाँच, और ऊपर छोटा संख्या, तो भागफल क्या आएगा, पॉइंट में आएगा जीरो पॉइंट फोर, मतलब पॉइंट में आया। तो हम कह सकते हैं कि पूर्ति की लोच इकाई से कम होगी। कब कम होगी, जब पूर्ति की रेखा एक्स अक्ष से जाएगी। तो बच्चों कैसा लगा समझने में, ध्यान देने वाली यही बात है कि अगर पूर्ति की रेखा ओरिजिन से जाएगी तो पूर्ति की लोच इकाई के बराबर होगी, अगर वाई अक्ष से जाएगी तो पूर्ति की लोच इकाई से अधिक होगी, और एक्स अक्ष से जाएगी तो पूर्ति की लोच इकाई से कम होगी। समझने में कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए।